नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को एक एक करके। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सभी प्रकार के latest news की जानकारी मिलती रहे।
लालू यादव की फोन मामले में बढ़ने लगी है मुश्किलें, बीजेपी विधायक ने दर्ज कराई एफआईआर। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बिहार में भले ही सरकार का गठन हो गया है, लेकिन राज्य का सियासी पारा अभी सातवें आसमान पर है। बीजेपी विधायक ललन सिंह को जेल से फोन करने के मामले में आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ने लगी हैं। इस मामले में लालू यादव के खिलाफ पटना में एफआईआर दर्ज कराई गई है। एफआईआर ललन पासवान ने दर्ज कराई है, जिन्होंने लालू यादव पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं। चारा घोटाले में सजा याफ्ता लालू प्रसाद यादव को रिम्स के प्राइवेट वार्ड में शिफ्ट किया गया है। लालू यादव अब तक एक केली बंगले में रह रहे थे। उधर बीजेपी आरोप लगाती रही कि लालू यादव जेल की सजा नहीं बल्कि बंगले में आराम की जिंदगी बिता रहे हैं। उधर हिंदुस्तानी अवाम मोर्चे के प्रमुख जीतन राम मांझी ने कहा कि लालू यादव ने कई लोगों को फोन किया, वो मुझसे भी बात करना चाहते थे लेकिन मैंने बात नहीं की। उन्होंने कहा कि लालू प्रसाद यादव के इरादे गलत हैं। दिल्ली में स्कूल खोलने को लेकर सत्येंद्र जैन का बड़ा बयान, जब तक नहीं आता कोरोना वैक्सीन तब तक नहीं खुलेंगे स्कूल। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि coronavirus की दूसरी लहर और खतरनाक होती जा रही है। राजधानी दिल्ली में तो हालात और भी खराब हैं। लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए दिल्ली सरकार ने स्कूल न खोलने का फैसला किया है। स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा है कि अभी स्कूल खोलने पर कोई विचार नहीं है। उन्होंने कहा कि जल्द ही वैक्सीन आने वाली है और हम जब तक पूरी तरह से आश्वस्त नहीं हो जाते तब तक स्कूल नहीं खोलेंगे। उन्होंने कहा कि यह जान लेना चाहिए कि स्कूल खोलने का नंबर सबसे लेट आएगा। सत्येंद्र जैन ने बताया कि दिल्ली में कोरोना पॉजिटिव केस में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। उन्होंने कहा कि पिछले तीन हफ्तों में पॉजिटिव मामले घटकर आठ दशमलव पाँच प्रतिशत पर आ गई हैं। पिछले चौबीस घंटों में दिल्ली में कोरोना के पाँच हज़ार दो सौ छियालीस नए मामले सामने आए हैं। सौरव गांगुली पश्चिम बंगाल में बीजेपी से लड़ेंगे चुनाव, टीएमसी सांसद सौगत राय के बयान से अटकलें तेज। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बीसीसीआई के अध्यक्ष और भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के पश्चिम बंगाल में भाजपा का चेहरा होने की अटकलें फिर से तेज हो गई हैं। इन कयासबाजियों को खुद तृणमूल कांग्रेस के सांसद सौगत राय के एक इंटरव्यू से हवा मिली है। पूछे जाने पर भारतीय जनता पार्टी के लोग इस संभावना से इनकार नहीं कर रहे हैं। हालांकि खुद सौरव गांगुली की ओर से अब तक इन बातों को खारिज किया जाता रहा है।
वैसे बंगाल चुनाव को जीतने के लिए बीजेपी इस बार जितनी ताकत झोंक रही है, उसके हिसाब से वहां पर ममता बनर्जी के मुकाबले एक दमदार चेहरे की बहुत ही ज़्यादा कमी महसूस कर रही हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में तृणमूल कांग्रेस के सांसद सौगत राय से यह सवाल किया गया कि इस बारे में बहुत ही चर्चा हो रही है कि सौरव गांगुली राजनीति में आ सकते हैं। यानी सौगत राय के जवाब के बाद सौरव गांगुली के बंगाल में बीजेपी से चुनाव लड़ने की अटकलें तेज हो गई हैं। दिल्ली में लग सकता है कर्फ्यू, केजरीवाल सरकार ने हाई कोर्ट में सौंपी रिपोर्ट। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना महामारी के चलते राजधानी में काफ़ी हालात खराब हो गए हैं। ऐसे में दिल्ली में कर्फ्यू लगाए जाने की अटकलें भी लगाई जा रही हैं। रोजाना बढ़ते कोरोना मामलों के साथ ही मौतों की संख्या में भी इजाफे के बाद दिल्ली हाईकोर्ट में कर्फ्यू लगाए जाने की मांग करते हुए याचिका दायर की गई, जिस पर हाईकोर्ट ने केजरीवाल सरकार से जवाब मांगा है। दिल्ली हाईकोर्ट को जवाब में केजरीवाल सरकार ने बताया कि राजधानी में रात या सप्ताह के अंत में कर्फ्यू लगाए जाने को लेकर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है। इस पर कोविड 19 से पैदा हो रहे हालातों को देखने के बाद फैसला लिया जा सकता है। श्रीनगर में सुरक्षा बलों के काफिले पर आतंकी हमला, दो जवान शहीद। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि श्रीनगर के बाहरी इलाके मणिपुरा में गुरुवार को त्वरित प्रक्रिया दल पर आतंकवादियों के हमले में दो सुरक्षाकर्मी शहीद हो गए हैं। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि आतंकवादियों ने मणिपुरा इलाके में खुशीपुरा में सुरक्षा बलों पर गोलियां चलाई। उन्होंने बताया कि सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों को पकड़ने के लिए इलाके की घेराबंदी कर तलाश अभियान शुरू कर दिया है। घटना पर कश्मीर के आईजी ने कहा कि तीन आतंकियों ने सेना के जवानों पर गोलाबारी की, जिसमें गंभीर रूप से घायल हुए दो जवानों की मौत हो गई। अभी तक की जानकारी के अनुसार इस हमले में जैश कहाँ थे। गोलाबारी के बाद हथियारबंद आतंकी एक कार में सवार होकर भाग गए। तीन में से दो शायद पाकिस्तान से और एक स्थानीय हैं। किसानों पर हुए एक्शन को लेकर राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर जमकर साधा निशाना। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कृषि कानूनों के खिलाफ छह राज्यों में 500 संगठनों से जुड़े किसान दिल्ली मार्च कर रहे हैं, लेकिन उन्हें दिल्ली आने के रास्ते में ही रोका जा रहा है। हरियाणा में कई जगहों पर किसानों और हरियाणा पुलिस के बीच झड़प की खबरें हैं। कहीं कहीं पर पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया है तो कहीं पर किसानों पर लाठीचार्ज किया गया है, जिसकी निंदा करते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने ट्वीट किया है कि अभी सवेरा पूरब की लाली पहचान, चिड़िया के जगने के पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। काले कानूनों के बादल गरज रहे हैं गड़गड़, अन्याय की बिजली चमक रही है चमचम, मूसलाधार बरसता पानी, जरा न रुकता लेता दम। साथ ही उन्होंने कहा कि मोदी सरकार की क्रूरता के खिलाफ देश के किसान डट कर खड़े हैं।
भारत में पिछले 24 घंटों में दर्ज हुए चौवालीस हजार चार सौ नवासी नए कोविड नाइन्टीन के केस। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भारत में पिछले 24 घंटों में coronavirus संक्रमण के चौवालीस हजार चार सौ नवासी नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही देश भर में कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कुल मामले बढ़कर बानवे लाख छियासठ हजार सात सौ पाँच हो गए हैं। पिछले 24 घंटों में देश भर में कोविड नाइन्टीन से 524 लोगों की मौत भी हुई है। हालांकि पिछले 24 घंटों में छत्तीस हजार तीन सौ सड़सठ मरीज कोरोना संक्रमण से ठीक भी हुए हैं। देश भर में कोरोना महामारी का रिकवरी रेट तिरानवे दशमलव छः पाँच प्रतिशत दर्ज किया गया है, जबकि फिलहाल देश में एक्टिव मरीज चार दशमलव आठ आठ प्रतिशत हैं। कोरोना से औसतन मृत्यु दर एक दशमलव चार पाँच प्रतिशत है। हालांकि पॉजिटिविटी रेट अभी भी चार दशमलव शून्य आठ प्रतिशत है।